अभी अभी राजधानी पटना के एनाइटी घाट पर एक छात्र के डूबने की खबर आ रही है धंगा में नहाने के दौरान ये हादसा हुआ है बता दें कि छात्र की तलास में पुलिस जूटी हुई है लेकिन अभी तक छात्र नहीं मिल पाया है आक्रोशित लोगों ने एनाइटी मोर को जाम कर दिया है जिससे यातायात बाधीत हो गया है तो ये खबर राजधानी पटना से है कि एनाइटी घाट पर एक छात्र गंगा में अस्टान करने के दौरान डूब गया और डूबने के बाद पुलीस उसकी तलास में हलाकी जुटी हुई है लेकिन अब तक छात्र को बरामर नहीं कर सकी है अस्थानिय लोगों ने काफी गुश्य में है और आप देख सकते हैं सीधे तश्वीर आपके सामने है कि किस तरह से लोग शरक को जाम कर दिया है शरक जाम कर यातियात को बादित कर रखा है और कहीं न कहीं इसमें जो है सुप लापडवाही की बात कही जा रही है लेकिन ये बड़ी ख़वर पटना राजधानी से है कि एनाइटी घाट पर एक छात्र गंधा मरस्नान करने के दौराण डूग गया था